चूडियां सिर्फ स्रिंगार का साजो सामा ना होकर अखंड सौभागी का प्रतीक होती हैं। हमारे घर की महिलाओं को अपने हाथों में पहनी जाने वाली चूडियों को चुनने में बिशे सावधानिया बरतनी चाहिए। क्योंकि एक गलत चूडिय को चुनने से आपका जीवन दुखों से भर सकता है। क्योंकि सोने में कलियूग का वास होता है और हाथों से ही औरते ज्यादा तर घरेलू काम करती हैं। इसलिए विवाह के बाद इस्तरियों को हातों में सोने की चूडियों को पहनने की सलाह नहीं दी जाती है। बलकि उन्हें काच की चूडियों को पहनने की सलाह दी जाती है। लोग ऐसा मानते हैं कि जो महिलाए काच की चूडिया पहनती हैं तो इससे उनके पती और बच्चों का स्वास्त बहतर होता है वैज्यानिक ऐसा मानते हैं कि चूडिया अपने आसपास के वातावरण और परिवार के स्वास्त पर भी प्रभाव डालती हैं ऐसी बाते रिसर्च में पता चली हैं कि कांच की चूडिया वाता वरड में से नकारात्मक उर्जा को सोक लेती हैं और वे हाथों के विभिन भागों पर एक अलग सा दवाव डालती हैं जिससे उनका स्वास्त बहतर रहता है अब आपने चूडियों के फाइदों को तो जान लिया लेकिन अब हम आपको ऐसी बाते बताने जा रहे हैं जिससे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे लोग ऐसा मानते हैं कि तूटी फूटी धरार वाले चूडियां महिलाओं के लिए एक असुब संकीत लेकर आती हैं पैग्यानिको ने इस बात पर रिसर्च किया है कि कांच नाकारात्मक उर्जा को लेकर काफी समेधन सील होता है और जब वाता वरण में नाकारात्मक उर्जा का प्रभाव बढ़ जाता है तो ये चूडियां तूट जाती हैं और कांच की तूटी हुई चूडियां और दुर्भागी का संकेत देती है एक्सपर्ट्स ऐसा सुझाओ देते हैं कि जब चूडियां टूट जाती है तो उन्हें तुरंट निकाल कर फेक देना चाहिए अगर महिलाएं टूटी चूडियों को अपने हाथों से निकाल कर नहीं फेकती है तो पूरे परिवार पर मुसीबतों का साया आ जाता है और परिवार के सदस्यों का स्वास्त दीरे दीरे गिरने लगता है तो आप हमारी बताई गई इन बातों पर अमल जरूर करें